नमस्कार साथियों, मैं Yogesh joshi और हम Rpsc Assistant Professor exam 2023 के लिए Paper 3rd पढ़ रहे थे। इस वीडियो में हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे उसका नाम है राजस्थान में 1857 की क्रांति। तो इस टॉपिक को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं राजस्थान में 1857 की क्रांति के समय पॉलिटिकल एजेंट कौन-कौन थे, तो कौन सी जगह पे कौन पॉलिटिकल एजेंट थे, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो इसको अपन एक सरल ट्रिक से याद करेंगे ताकि आपको आसानी से याद हो जाए। तो सबसे पहले हम देखते हैं कोटा। कोटा में पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? वो थे मेजर बर्टन। कोटा में कौन थे? मेजर बर्टन पॉलिटिकल एजेंट थे। तो इसको ऐसे याद करेंगे कोर्ट, कोर्ट में क्या लगता है? बटन। तो बटन कहाँ लगते हैं? कोर्ट में। तो मेजर बर्टन कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? कोटा के। ठीक, याद हो गया। नेक्स्ट है कि मैक मैसन। मैक मैसन कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? वो थे जोधपुर के। कहाँ के? जोधपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे मैक मैसन। तो इसको ऐसे याद करेंगे, मैसन, मैसन में क्या आ रहा है? सन। और सन सिटी कौन होती है? सन सिटी कौन सी है? जोधपुर। तो मैक मैसन कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? वो थे जोधपुर के पॉलिटिकल एजेंट। नेक्स्ट हम देखते हैं मॉरिसन। मॉरिसन कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? वो थे भरतपुर के। मॉरिसन कहाँ के थे? भरतपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे। तो इसको कैसे याद करेंगे? इसको याद करने के लिए हमको एक ट्रिक है कि ये ना, अगर आपको मान लो आउट ऑफ इंडिया घूमने जाना है, मान लो कहाँ जाना है, मॉरिशस, मॉरिशस घूमने जाना है आपको, तो आपको कितने पैसे चाहिए? भरपूर मात्रा में पैसे चाहिए, भरपूर मात्रा में। तो मॉरिशस घूमने जाने के लिए कितने पैसे चाहिए? भरपूर मात्रा में पैसे चाहिए। तो मॉरिसन, मॉरिसन के कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? भरतपुर के। भरपूर मात्रा में पैसे चाहिए मतलब भरतपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे मॉरिसन। नेक्स्ट है ईडन। ईडन कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? ईडन थे जयपुर के। ईडन कहाँ के पॉलिटिकल एजेंट थे? जयपुर के। तो इसको कैसे याद करेंगे कि कोई भी जय हो जाती है ना तो क्या कर देते हैं? डन कर देते हैं, डन। ठीक है, तो जय हो जाती है तो क्या कर देते हैं? डन। तो जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे ईडन। नेक्स्ट देखते हैं उदयपुर। उदयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? वो थे सावर्स। तो इसको ऐसे याद करेंगे, जब सूर्य का उदय होता है, सूर्य का उदय होता है तो लोग क्या करते हैं? सब लोग नहाते धोते हैं, ठीक है, तो मतलब शावर लेते हैं। तो शावर कब लेते हैं? जब सूर्य उदय होता है। तो सूर्य उदय होने पर ही क्या होने पर क्या लेते हैं सब लोग? शावर। तो उदयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? सावर्स। नेक्स्ट है कि सिरोही। सिरोही के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? जे डी हॉल। कौन थे? जे डी हॉल। तो इसको कैसे याद करेंगे कि सिरोही, सिरोही में क्या आ रहा है? सिर। और सिर को ढकने के लिए हमको क्या चाहिए? छत चाहिए। छत चाहिए मतलब कमरा चाहिए या हॉल चाहिए। बड़ा कमरा क्या कहलाता है? हॉल। तो सिर को ढकने के लिए क्या चाहिए? हॉल। तो सिरोही के पॉलिटिकल एजेंट थे जे डी हॉल। तो ये याद हो गए। पॉलिटिकल एजेंट पूछे जाते हैं एग्जाम में कि कहाँ का कौन, कौन पॉलिटिकल एजेंट था। नेक्स्ट हम देखते हैं 1857 की क्रांति के समय राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियां थी? वो थी 6 छावनियां। ठीक है, तो 6 थी सैनिक छावनियां 1857 की क्रांति के समय। कौन कौन सी थी? नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरिनपुरा और खेरवाड़ा। तो 1857 की क्रांति के समय राजस्थान में छह, छह सैनिक छावनियां थी। नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरिनपुरा और खेरवाड़ा, ये 6 सैनिक छावनियां थी 1857 की क्रांति के समय। नेक्स्ट हम देखते हैं 1857 की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन थे? वो थे लॉर्ड कैनिंग। कौन थे? Lord Canning.
नेक्स्ट है कि 1857 की क्रांति के समय राजस्थान के एजीजी, एजीजी का मतलब क्या होता है? Agent to governor general. AGG का मतलब होता है एजेंट टू गवर्नर जनरल। वो कौन थे? George Patrick Lawrence. 1857 की क्रांति के समय राजस्थान के एजीजी कौन थे? एजेंट टू गवर्नर जनरल कौन थे? वो थे जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस। कौन थे? George Patrick Lawrence. Next हम देखते हैं 1857 की क्रांति के समय कौन शासक थे, कौन सी जगह पे कौन शासक थे। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि 1857 की क्रांति के समय मान लो जोधपुर के शासक कौन थे, भरतपुर के कौन थे, ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जाता है। तो इसको भी एक थोड़ा ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे हम। तो सबसे पहले हम देखते हैं बांसवाड़ा। बांसवाड़ा के शासक कौन थे? वो थे लक्ष्मण सिंह। बांसवाड़ा के शासक थे लक्ष्मण सिंह। अब तो इसको कैसे याद करेंगे? बांस, बांस है ना, वो क्या होता है? एक प्रकार की लकड़ी होती है। बांस क्या होती है? एक प्रकार की लकड़ी। तो बांसवाड़ा के जो शासक थे वो थे लक्ष्मण सिंह। लकड़ी में भी ल आ रहा है और लक्ष्मण सिंह में भी ल आ रहा है, तो बांसवाड़ा के शासक थे लक्ष्मण सिंह। नेक्स्ट है कि डूंगरपुर, डूंगरपुर के शासक कौन थे? वो थे उदय सिंह। कौन थे? उदय सिंह थे। डूंगरपुर के शासक थे उदय सिंह। तो इसको याद करने के लिए अपन क्या करेंगे, आपको जब बचपन में कोई चित्र बनाने का कहते थे तो एक कॉमन चित्र आप यही बनाते थे, ऐसे पहाड़ बनाते थे, पहाड़ के पीछे ऐसे क्या बना देते थे? सूर्य। ठीक है, तो पहाड़ के पीछे सूर्य ऐसे बना देते थे। तो इसका मतलब क्या हो गया? तो बचपन में आपको जब चित्र बनाने को कहते थे तो कैसे बनाते थे? ऐसे पहाड़ बना देते थे, ठीक है, और उसके पीछे सूर्य उदय होता हुआ दिखा देते थे। तो पहाड़ को क्या कहते हैं? डूंगर। और डूंगर के पीछे से क्या होता है? सूर्य का उदय होता है, ठीक है। तो जो सूर्य का उदय होता है, उदय कहाँ से होता है? डूंगर के पीछे से। तो डूंगरपुर के शासक कौन थे उस टाइम? उदय सिंह। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ के शासक कौन थे? दलपत सिंह। कौन थे? दलपत सिंह। इसको कैसे याद रखेंगे? तो दलपत, दलपत में क्या आ रहा है? लपट, लपट, ठीक है। तो लपट किसके लिए होती है? आग, आग की लपटें होती है। आग की लपटें लगती है तो क्या बढ़ जा, बढ़ जाता है? ताप बढ़ जाता है। तो प्रतापगढ़, तो लपट होने से क्या बढ़ जाता है? ताप बढ़ जाता है। तो दलपत सिंह कहाँ के शासक थे? प्रतापगढ़ के। ऐसे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि झालावाड़, झालावाड़ के शासक कौन थे? पृथ्वी सिंह। कौन थे? पृथ्वी सिंह। तो अगर आप क्रिकेट खेल रहे होते हो तो बॉल कैच आता है तो है ना, क्या बोलते हो एक दूसरे को? जालप्री, बॉल को जालप्री। तो झालावाड़ के शासक कौन थे? पृथ्वी सिंह, परी, जालपरी। तो झालावाड़ के कौन थे? झालावाड़ के थे पृथ्वी सिंह। नेक्स्ट हम देखते हैं जैसलमेर। जैसलमेर के शासक कौन थे? वो थे रणजीत सिंह। तो इसको कैसे याद करेंगे? अगर कोई रण में जीत जाता है तो उसकी क्या होती है? जय जयकार। रण में जीत जाता है क्या होती है? जय जयकार। तो रणजीत सिंह कहाँ के थे? जैसलमेर के। नेक्स्ट है अलवर। अलवर के शासक कौन थे? विनय सिंह। कौन थे? विनय सिंह थे अलवर के शासक। तो इसको ऐसे याद करेंगे कि अपन की जो बॉलीवुड मूवी होती है उसमें ज्यादातर क्या दिखाया जाता है? जो लव होता है, मतलब प्यार होता है, ठीक है। तो अंत में क्या होता है? प्यार की विन होती है। बॉलीवुड मूवी में ऐसा दिखाया जाता है। तो विन किसकी होती है? लव की, यानी प्यार की। तो बॉलीवुड मूवी में दिखाया जाता है ऐसा। तो तो अलवर, इसमें क्या है, लव आ रहा है, ठीक है, लव और क्या हो गया, विन। तो अलवर के शासक कौन थे? विनय सिंह, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं टोंक। टोंक के शासक कौन होते हैं? वजीरुद्दौला। कौन? वजीरुद्दौला। तो इसको ऐसे याद करेंगे कि छोटे बच्चों को अगर टोक देते हैं तो वो क्या हो जाता है, रूठ जाते हैं या रूठ जाते हैं, ठीक है। रूद से मिलता जुलता शब्द है रूठ, ठीक है। तो रूठ जाते हैं तो इसको कैसे याद, वो क्या हो जाएगा, तो टोका तो क्या हो जाएगा, रूठ देंगे, तो वजीरुद्दौला। नेक्स्ट हम देखते हैं करौली। करौली के शासक कौन थे? मदन पाल। तो इसको इसको ऐसे याद करेंगे, किसी को अपन कहते हैं ना कि ये काम मत करो, तो मत करो, तो मदन पाल कहाँ के थे? करौली के। नेक्स्ट हम देखते हैं बीकानेर। बीकानेर के शासक कौन थे? वो थे सरदार सिंह। तो इसको ऐसे याद करेंगे, तो बे बे का मतलब होता है दो, और कान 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 वही है, ठीक है। तो बे कान बीकानेर वो कहाँ है, दो कान कहाँ पे होते हैं? सिर पे होते हैं। तो बीका बी कान कहाँ होते हैं? सिर पे। तो बीकानेर के कौन थे शासक? सरदार सिंह। भरतपुर, भरतपुर के शासक कौन थे? जसवंत सिंह। अगर कोई अच्छा काम करता है तो उसे भरपूर मात्रा में क्या देना चाहिए? जस देना चाहिए, यश देना चाहिए, ठीक है। तो भरपूर मात्रा में जस देना चाहिए, तो ऐसे याद रखेंगे भरतपुर के शासक थे जसवंत सिंह। नेक्स्ट है उदयपुर। उदयपुर के शासक कौन थे? वो थे स्वरूप सिंह। उदयपुर के शासक थे स्वरूप सिंह। तो ऐसे याद रखेंगे कि सूर्य उदय होता है ना तब तो सब लोग उठ के नहा धो के मेकअप करके अपना रूप संवारने लगते हैं। सब क्या लगते हैं? रूप संवारने लगते हैं। उदय होने पे सब रूप संवारने लगते हैं। तो उदयपुर के शासक थे स्वरूप सिंह। नेक्स्ट है सिरोही। सिरोही के शासक कौन थे? शिव सिंह। तो सिरोही में भी सी आ रहा है और शिव सिंह में भी सी आ रहा है, तो सिरोही के शासक थे शिव सिंह। नेक्स्ट है कि धौलपुर। धौलपुर के शासक कौन थे? भगवंत सिंह। कौन थे? भगवंत सिंह। तो इसको कैसे याद रखेंगे? धोल, धोले और क्या भगोना, भगोना बर्तन धोलो, ठीक है। तो धौलपुर भगवंत सिंह। नेक्स्ट है कि जोधपुर। जोधपुर के शासक कौन थे? तख्त सिंह। तो ऐसे याद रखेंगे जोत, तो जोधपुर के शासक तख्त सिंह। नेक्स्ट है जयपुर, कोटा और बूंदी, इन तीनों के शासक कौन थे? राम सिंह। जयपुर हो गया, कोटा हो गया और बूंदी, इन तीनों के शासक कौन थे? राम सिंह। तो इसको ऐसे याद करेंगे जय को दी। जब कोई किसी की जय होती है, कोई जीत जाता है तो उसे क्या दी जाती है? बधाई दी जाती है, उसे राम राम बोला जाता है, अभिवादन किया जाता है, ठीक है। तो जय से क्या आ गया? जयपुर, को से कोटा और दी से बूंदी। तो किसी की जय होने पर उसे क्या दी जाती है? राम राम अभिवादन किया जाता है, बधाई दी जाती है। तो जयपुर, कोटा और बूंदी, इनके शासक कौन थे उस टाइम? राम सिंह। कौन थे? राम सिंह। जयपुर और कोटा इन दोनों के तो कौन थे? जयपुर और कोटा इन दोनों के तो राम सिंह द्वितीय थे। कौन थे? राम सिंह द्वितीय। और बूंदी के राम सिंह, बूंदी के कौन थे? राम सिंह। तो इस टाइप से थोड़ा सा ट्रिक से थोड़ा सा याद करने की कोशिश कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं अब विद्रोह के बारे में देखते हैं। 1857 की क्रांति के टाइम विद्रोह हुए थे, कहाँ कहाँ क्या विद्रोह हुए थे उनको देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं नसीराबाद में विद्रोह। राजस्थान में 1857 की क्रांति का प्रारंभ कहाँ से हुआ था? वो हुआ था नसीराबाद छावनी से। तो सबसे पहले 1857 की क्रांति राजस्थान में कहाँ से चालू हुई? वो है नसीराबाद छावनी से। नेक्स्ट हम देखते हैं नसीराबाद छावनी में 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री ने विद्रोह कर दिया। सबसे पहले किसने किया था? 15वीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री ने विद्रोह किया। कब किया था? 28 मई 1857 को। तो राजस्थान में सबसे पहले क्रांति की शुरुआत हुई थी नसीराबाद छावनी से। कब हुई थी? 28 मई 1857 को। और बंगाल नेटिव इन्फेंट्री ने विद्रोह कर दिया। बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के जो क्रांतिकारी लोग थे उन्होंने कर्नल न्यूबारी और मेजर स्पॉटिसवुड की हत्या कर दी। तो कर्नल न्यूबारी और मेजर स्पॉटिसवुड की हत्या किस छावनी में हुई थी? वो है नसीराबाद। कौन सी? नसीराबाद छावनी में हुई थी इन दोनों की हत्या। नेक्स्ट हम देखते हैं नसीराबाद के बाद कहाँ विद्रोह हुआ? नीमच में। नीमच में विद्रोह हुआ 3 जून। कब हुआ? 3 जून। बाकी तारीख है तो सब में 1857 ही है, ओ क्या वर्ष तो 1857 ही है। तो नीमच में विद्रोह हुआ 3 जून को। नीमच में जब विद्रोह हुआ था तो कैप्टन सावर्स थे, उन्होंने किस राज्य से सहायता लेकर नीमच कर नीमच पर पुनः अधिकार कर लिया? तो वह है मेवाड़, कोटा और बूंदी। इन तीनों की राजकीय सेना की सहायता से उन्होंने वापस नीमच पर अधिकार कर लिया। अब अपन देखते हैं एरिनपुरा तथा अहुआ में क्रांति। अहुआ और एरिनपुरा में क्रांति। तो एरिनपुरा में जब विद्रोह कब हुआ था? वो हुआ था 21 अगस्त को। एरिनपुरा में विद्रोह हुआ था 21 अगस्त को। एरिनपुरा के शासक फिर जब अहुआ पहुंचे थे तो वो ठा, ठाकुर कुशाल सिंह की शरण में आ गए थे। तो अहुआ के जब एरिनपुरा के सैनिक जब अहुआ पहुंचे तो वो ठाकुर कुशाल सिंह की सेवा में आ गए। नेक्स्ट हम देखते हैं 1857 की क्रांति के समय जोधपुर के राजा, अभी देखा था तख्त सिंह, जोध जोधपुर के राजा तख्त सिंह थे। तो जोधपुर के राजा तख्त सिंह ने क्या किया, एक सेना भेजी अहुआ पर विजय के लिए। वो किसके नेतृत्व में भेजी थी? कुशल राज सिंघवी के। किसके? कुशल राज सिंघवी के नेतृत्व में सेना भेजी थी। तो फिर जोधपुर के शासक की सेना और अंग्रेजों की सेना दोनों साथ में थी। उनकी जो सम्मिलित सेना को ठाकुर कुशाल सिंह ने 8 सितंबर 1857 को, कब? 8 सितंबर 1857 पर किस स्थान पर पराजित किया? तो ठाकुर कुशाल सिंह ने उनको पराजित किया था कौन से स्थान पर? बिथोड़ा स्थान पर। कौन से? बिथोड़ा स्थान पर। ये क्वेश्चन पूछा गया है एक दो बार। तो कहाँ पे पराजित किया था? जोधपुर की सेना और अंग्रेजों की सेना दोनों को संयुक्त रूप से कहाँ पे पराजित किया था ठाकुर कुशाल सिंह ने? वो है बिथोड़ा स्थान पर। नेक्स्ट देखते हैं, अब इस हार से जो जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस है क्या वो हो गया? नाराज हो गया। फिर उसने बाद में वापस 18 सितंबर 1857 को वापस सेना भेजी और उसने तो फिर ठाकुर कुशाल सिंह की सेना और जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस इसकी सेना के बीच में युद्ध कहाँ हुआ? वो हुआ चेलावास में। कहाँ हुआ? चेलावास में युद्ध हुआ। और इस युद्ध में कौन मारा गया? मैक मैसन। कौन मारा गया? मैक मैसन मारा गया चेलावास के युद्ध में। अभी ये क्वेश्चन सेकंड ग्रेड एग्जाम में पूछा गया है, तो मैक मैसन किस युद्ध में मारा गया था? वो मारा गया था चेलावास के युद्ध में। और मैक मैसन अपन को पता है वो कहाँ का पॉलिटिकल एजेंट था? मैक मैसन सन मतलब कहाँ का था वो? जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट था। तो वो कौन से युद्ध में मारा गया? वो मारा गया चेलावास के युद्ध में। नेक्स्ट हम देखते हैं फिर क्रांतिकारियों ने मैक मैसन का सिर काट कर कौन से किले पर लटका दिया? औवा के किले पर क्रांतिकारियों ने मैक मैसन का सिर काट करके लटका दिया। नेक्स्ट है कि फिर 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को ब्रिगेडियर होम्स ने औवा पर आक्रमण किया और ठाकुर कुशाल सिंह सलूम्बर चले गए और फिर बाद में कहाँ चले गए? कोठारिया। तो 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को जो ब्रिगेडियर होम्स थे फिर उन्होंने आक्रमण किया था, तो ठाकुर श्री कुशाल सिंह उस टाइम औवा को छोड़ करके कहाँ चले गए? पहले तो सलूम्बर गए, फिर बाद में कहाँ चले गए? कोठारिया चले गए। कोठारिया के ठाकुर थे उस टाइम जोध सिंह। कौन थे? जोध सिंह। उन्होंने ठाकुर कुशाल सिंह को कोठारिया में शरण दी। तो ठाकुर कुशाल सिंह ने कहाँ पे शरण ली थी? वो ली थी कोठारिया में। ओ कोठारिया में उनको शरण किसने दी थी? कोठारिया के ठाकुर जोध सिंह ने। नेक्स्ट हम देखते हैं ठाकुर कुशाल सिंह का अंतिम समय कहाँ पर बीता? वो बीता था उदयपुर में। ठाकुर कुशाल सिंह का अंतिम समय बीता था उदयपुर में। नेक्स्ट हम देखते हैं कोटा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो कोटा में विद्रोह का प्रारंभ कब हुआ? पंद्रह अक्टूबर को। तो कोटा में विद्रोह प्रारंभ हुआ पंद्रह अक्टूबर को हुआ था। कोटा में क्रांतिकारियों ने किनकी हत्या कर दी थी? वो की थी मेजर बर्टन और डॉक्टर सेल्डर की। तो मेजर बर्टन और डॉक्टर सेल्डर की हत्या कहाँ की क्रांतिकारियों ने की थी? वो है कोटा के क्रांतिकारियों ने। नेक्स्ट देखते हैं कोटा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता कौन थे? वो थे जयदयाल और मेहराब खान। तो कोटा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नेता थे जयदयाल और मेहराब खान। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है बार बार कि तो जयदयाल और मेहराब खान कहाँ की क्रांति से संबंधित है? वो है कोटा की क्रांति से। नेक्स्ट है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा महाराव, कोटा महाराव कौन थे उस टाइम? राम सिंह द्वितीय। उसकी सहायता के लिए किसने सेना भेजी थी? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के लिए जो सेना भेजी थी वो भेजी थी करौली ने। कौन, किसने भेजी थी? करौली ने अठारह सौ सत्तावन में कोटा के महाराव की सहायता के लिए सेना भेजी थी। तो ये क्वेश्चन भी अभी एक दो बार पूछा गया है कि कोटा महाराव की सहायता के लिए सेना किसने भेजी थी? वो करौली ने भेजी थी। नेक्स्ट हम देखते हैं धौलपुर में क्रांति। कहाँ पे क्रांति? धौलपुर में। तो धौलपुर में क्रांति के जो नेता थे वो कौन थे? रामचंद्र और हीरालाल। धौलपुर में जब क्रांति हुई थी उसके नेता थे रामचंद्र और हीरालाल। नेक्स्ट है कि धौलपुर में विद्रोह को दबाने के लिए कहाँ के शासक ने सेना भेजी? तो वो भेजी थी पटियाला के शासक में। धौलपुर के विद्रोह को दबाने के लिए पटियाला के शासक ने सेना भेजी थी।
धौलपुर में। नेक्स्ट देखते हैं कि 1857 की क्रांति है और उसके नेता, ये पूछे जाते हैं क्वेश्चन, तो देख लेते हैं। कोटा, कोटा के नेता कौन थे? वो थे जयदयाल और मेहराब खां। तो जयदयाल और मेहराब खां कहाँ के नेता थे? कोटा के। ठाकुर कुशाल सिंह कहाँ के नेता थे? औवा के। नेक्स्ट है मीर आलम खां, मीर आलम खां कहाँ के नेता थे? वो थे टोंक के। मीर आलम खां कहाँ के थे? टोंक के। नेक्स्ट है रामचंद्र और हीरालाल, ये दोनों कहाँ के नेता थे? ये दोनों थे धौलपुर के। रामचंद्र और हीरालाल कहाँ के नेता थे? धौलपुर के। नेक्स्ट है केसरी सिंह कहाँ के नेता थे? वो थे सलूम्बर के। और जोध सिंह वो थे कहाँ के? कोठारिया के। केसरी सिंह तो सलूम्बर के थे और जोध सिंह कहाँ के थे? कोठारिया के थे। नेक्स्ट हम देखते हैं नाना साहब पेशवा तथा ठाकुर कुशाल सिंह आउवा को किसने अपने यहाँ शरण दी थी? तो वो थे कोठारिया के जोध सिंह ने। कोठारिया के जोध सिंह ने नाना साहब पेशवा को और ठाकुर कुशाल सिंह आउवा को अपने यहाँ शरण दी थी कोठारिया में। वो कौन थे? जोध सिंह ने शरण दी थी। नेक्स्ट हम देखते हैं राजस्थान के कुछ क्रांतिकारियों के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखते, देखते हैं कि चेतावनी रा चुंगटिया ये किसने लिखा था? चेतावनी रा चुंगटिया लिखा था केसरी सिंह बारहठ ने। किसने लिखा था? केसरी सिंह बारहठ ने लिखा था चेतावनी रा चुंगटिया। केसरी सिंह बारहठ का जन्म कहाँ हुआ था? वो हुआ था शाहपुरा भीलवाड़ा में। चेतावनी रा चुंगटिया को सुनकर किसने एडवर्ड सप्तम के दिल्ली दरबार में न शामिल होने का निश्चय किया? तो वो थे उदयपुर के महाराणा फतेह सिंह। उदयपुर के महाराणा फतेह सिंह ने जब चेतावनी रा चुंगटिया ये सुना था तो उन्होंने एडवर्ड सप्तम का जो दिल्ली दरबार लगा था उसने उसमें न जाने का निश्चय किया था उदयपुर के महाराणा फतेह सिंह ने। नेक्स्ट है मेवाड़ की पुकार। मेवाड़ की पुकार क्या है? तो मेवाड़ की पुकार क्या है? एक इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र है। क्या है? इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र है। इसको मोतीलाल तेजावत ने मेवाड़ के महाराणा को दिया था। तो मेवाड़ की पुकार क्या है? एक इक्कीस सूत्रीय मांग पत्र है जिसको मोतीलाल तेजावत ने मेवाड़ के महाराणा को दिया। नेक्स्ट हम देखते हैं राजस्थान सेवा संघ। राजस्थान सेवा संघ की स्थापना किसने की? विजय सिंह पथिक, उनके साथ अर्जुन लाल सेठी, हरिभाई किंकर, केसरी सिंह भी थे। तो उन्होंने की मेन कौन थे? विजय सिंह पथिक। उन्होंने इसकी स्थापना कब की? 1919 में वर्धा में। तो राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की विजय सिंह पथिक ने 1919 में वर्धा में। जबकि वीर भारत सभा, ये क्वेश्चन अभी आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड एग्जाम में भी पूछा गया था और एक दो बार और पूछा जा चुका है। तो वीर भारत सभा की स्थापना की थी वो थी केसरी सिंह बारहठ। कौन है? केसरी सिंह बारहठ। ये इंपॉर्टेंट है कि वीर भारत सभा की स्थापना किसने की थी? केसरी सिंह बारहठ ने। जबकि राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की थी मेनली विजय सिंह पथिक ने। उनके साथ हरिभाई किंकर, केसरी सिंह बारहठ, अर्जुन लाल सेठी इत्यादि भी थे। मेन कौन थे? विजय सिंह पथिक। नेक्स्ट देखते हैं जैन शिक्षा प्रचारक समिति और वर्तमान विद्यालय जो कि कहाँ स्थित है? जयपुर में। उसकी स्थापना किसने की? उसकी स्थापना की अर्जुन लाल सेठी ने। तो जैन शिक्षा प्रचारक समिति और वर्धमान विद्यालय की स्थापना की थी अर्जुन लाल सेठी ने। नेक्स्ट हम देखते हैं वनस्थली विद्यापीठ और जीवन कुटीर कार्यक्रम किसने चलाया? वो चलाया था रतन शास्त्री, जो कि हीरालाल शास्त्री की वाइफ थी। रतन शास्त्री और हीरालाल शास्त्री इन दोनों ने मिलकर चलाया था वनस्थली विद्यापीठ और जीवन कुटीर कार्यक्रम। तो वनस्थली विद्यापीठ और जीवन कुटीर कार्यक्रम चलाया था रतन शास्त्री और हीरालाल शास्त्री ने। नेक्स्ट है राजस्थान के जतिन दास किन्हें कहा जाता है? जिन्होंने की भूख हड़ताल की थी उन्हें कहा जाता है बाल मुकुंद बिस्सा को कहा जाता है। तो राजस्थान के जतिन दास कहा जाता है बाल मुकुंद बिस्सा को। नेक्स्ट हम देखते हैं दिल्ली में लॉर्ड हार्डिंग पर बम किसने फेंका था? तो वो रास बिहारी बोस थे, उनके साथ राजस्थान के कौन थे? वो थे जोरावर सिंह बारहठ। तो दिल्ली पर, दिल्ली में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने वालों में जोरावर सिंह बारहठ शामिल थे। कौन थे? जोरावर सिंह बारहठ। नेक्स्ट हम देखते हैं बनारस षड्यंत्र। बना-, बनारस षड्यंत्र का संबंध किससे है? वह है प्रताप सिंह बारहठ। किससे है? प्रताप सिंह बारहठ का संबंध है बनारस षड्यंत्र से। नेक्स्ट हम देखते हैं राजस्थान में गिरफ्तार होने वाली पहली महिला कौन थी? वो थी अंजना देवी चौधरी। कौन थी? अंजना देवी चौधरी। नेक्स्ट की छावनी गीत। छावनी गीत का संबंध किससे है? वह डूंगजी और जवाहर जी से। किससे? डूंगजी और जवाहर जी से है, जो कि सीकर के थे और ये चाचा भतीजा थे। तो छावनी गीत का संबंध किससे है? डूंगजी और जवाहर जी से। एक है लोटू जी निठरवाल। लोटू जी निठरवाल किसके? डूंगजी और जवाहर जी के साथी थे। छावनी गीत का संबंध है किससे? डूंगजी और जवाहर जी से। एक आपने पढ़ा था अर्जी गीत। अर्जी गीत तो किससे संबंधित था? वो थे नानक भील की याद में, माणिक्यलाल वर्मा ने लिखा था, और पंछीड़ा गीत भी माणिक्यलाल वर्मा ने लिखा था। जबकि छावनी गीत है वो है डूंगजी और जवाहर जी से संबंधित। डूंगजी और जवाहर जी कहाँ के थे? सीकर के। नेक्स्ट देखते हैं नगरी प्रचारिणी सभा, इसकी स्थापना की थी बाकी दास जो कि जोधपुर के है। विद्या प्रचारिणी सभा हरिभाई किंकर। देश हितैषिणी सभा, देश हितैषिणी सभा की स्थापना की थी महाराणा सज्जन सिंह ने। किन्होंने? महाराणा सज्जन सिंह ने। नेक्स्ट है राजस्थान के पहले व्यक्ति जिन्हें अंग्रेजों द्वारा फांसी दी गई, तो पहले व्यक्ति कौन थे? वो थे अमरचंद बाठिया, बीकानेर के थे। राजस्थान के पहले व्यक्ति जिन्हें अंग्रेजों ने फांसी दी थी वो थे अमरचंद बाठिया, जो कि बीकानेर के थे। इनको फांसी क्यों दी थी? क्योंकि इन्होंने तात्या टोपे और लक्ष्मीबाई की सहायता की थी, इसलिए अंग्रेजों ने इन्हें फांसी दे दी। नेक्स्ट है असहयोग आंदोलन के समय किसने अपनी राय बहादुर की उपाधि वापस लौटा दी थी? तो वो थे जमनालाल बजाज। जमनालाल बजाज ने असहयोग आंदोलन के टाइम अपनी राय बहादुर की उपाधि वापस लौटा दी थी। नेक्स्ट है पद्मश्री और पद्म भूषण से सम्मानित राजस्थान की पहली महिला रतन शास्त्री। नेक्स्ट है कि जंगल जल जमीन आंदोलन किसने चलाया था? मामा बलेश्वर दयाल। किसने? मामा बलेश्वर दयाल ने जंगल जल और जमीन आंदोलन चलाया था, मामा बलेश्वर दयाल ने चलाया था। मामा बलेश्वर दयाल ने चलाया था जंगल जल और जमीन आंदोलन। नेक्स्ट है आदिवासियों के मसीहा वागड़ के गांधी कहलाते हैं भोगीलाल पंड्या। सरदार हरलाल, उन्होंने विद्यार्थी भवन झुंझुनू की स्थापना की थी। विद्यार्थी भवन झुंझुनू की स्थापना किसने की थी? सरदार हरलाल ने। और सरदार हरलाल का संबंध किससे है? सीकर के किसान आंदोलन से है। नेक्स्ट है कि कैप्टन दुर्गा प्रसाद। कौन है? कैप्टन दुर्गा प्रसाद। उनका संबंध है नीम का थाना सीकर से। नेक्स्ट की स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। यह भी आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड एग्जाम में पूछा गया था कि स्वराज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। उन्होंने हिंदी को अपनी राष्ट्रभाषा माना था। सबसे पहले स्वराज शब्द दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने और उन्होंने हिंदी को अपनी राष्ट्रभाषा माना किन्होंने? दयानंद सरस्वती ने। अभी आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में पूछा गया था। नेक्स्ट है परोपकारिणी सभा की स्थापना किसने की? वो की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने अठारह में। नेक्स्ट है कि सर्वहितकारिणी सभा जो कि चूरू में स्थित है उसकी स्थापना की थी स्वामी गोपाल दास ने 1907 में। नेक्स्ट है चिड़ावा के गांधी। चिड़ावा के गांधी किसे कहा जाता है? मास्टर प्यारेलाल गुप्ता को कहा जाता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.